EPFO pension, जानिए एक खपस्ची वाच साल की उमर में pension से जुड़े नियम और pension करना अगर आप नौकरी पेशा है, तो हर महीने करमचारी भविशय निदी संगठन में आपका योगदान होता है ये योगदान आपके retirement के बाद वितिय सुरक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण है जो लोग लगातार त्याट सालों तक EPF में योगदान करते हैं वे retirement के बाद pension पाने के हगदार होते हैं आमतोर पर ये pension भासिटी आइच साल की उमर में मिलती है इस लेक में हम जानेंगे कि EPFO pension के नियम क्या है और pension की करना कैसे की जाती है EPFO pension के लिए बात्रता EPFO pension योजना का लाब उठाने के लिए कुछ महत्वपूर्ण शर्ते हैं 1. यूनतम 10 साल का योगदान EPF सदस्य को नियूनतम 10 साल तक लगातार EPF में योगदान करना होता है ये योगदान करमचारी और नियोकता दोनों द्वारा किया जाता है 2. उमर pension पाने के लिए सदस्य की उमर नियूनतम 28 साल होनी चाहिए हालांकि कुछ मामलों में 50 साल की उमर के बाद भी pension का प्रावधान है जिसे early pension कहते है 3. सदस्य का EPF खाता सक्रिय होना चाहिए और उसमें नियमित योगदान हो रहा हो pension की करना EPFO pension की करना सदस्य की pension योगय सेवा और औसत वेतन के आधार परकी जाती है इसके लिए निमलिकित सूतर का उपयोग किया जाता है उसत मासिक वेतन ये सदस्य की रिटारामिक इंसरेले की अंतिम 64 महीनों के ऑसत मासिक वेतन पर आधारिद होता है अगर किसी सदस्य ने टैन साल तक योगदान की योगदान की किया है तो उसकी pension योगे सेवा वर्ष 10 होगी Early pension अगर कोई सदसी हावर और और साल से पहले pension लेना चाता है तो उसे early pension का विकल्ब चुनना होता है लेकिन इसके लिए कुछ शर्टे है One, उम, उमर सदसी की उमर कम से कम 20 साल होनी चाहिए Pension की कटोती Early pension लेने पर pension की राशी में कटोती की जाती है ये कटोती हर साल के हिसाब से की जाती है जो 50 और साल से पहले pension लेने पर लागू होती है प्रतिवर्ष 40% की कटोती की जाती है देरी से pension अगर कोई सदसी खाची वाइट साल की उमर के बाद pension लेना चाहता है तो उसे देरी से pension का विकल्प चुनना होता है इसके लिए भी कुछ शर्टें है 1. अधिकत्म उमर सदस्य 31 साल की उमर तक pension लेना टाल सकता है 2. pension में वृध्धी देरी से pension लेने पर pension की राशी में वृध्धी होती है यह वृध्धी प्रतिवर्ष 6% की दर्से की जाती है विधवा और अनाथ pension EBFO pension योजना में विधवा और अनाथ pension का भी प्रावधान है अगर किसी सदस्य की मृध्यों हो जाजाए तो उसकी पत्नी और बच्चों को pension मिलती है विधवा pension विधवा पेंशन सदसे की मृत्यू के बाद उसकी पत्नी को मिलती है ये पेंशन सदसे की पेंशन के 20% के बराबर होती है अनाथ पेंशन अनाथ पेंशन सदसे के बच्चों को मिलती है ये pension प्रत्येक बच्चे के लिए सदसे की pension के टैसी 5% के बड़ाबर होती है अधिक्तम दो बच्चों को ये pension मिलती है pension का दावा कैसे करें? pension का दावा करने के लिए निमल लिखित प्रक्रियाओं का पालन करना होता है pension का दावा करने के लिए EPF सदसे को form 10T भरना होता है ये form EPFO की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्द है था, दस्तावेज, form के साथ कुछ आवशेक दस्तावेज भी जमा करने होते हैं जैसे की आधार कार्ड, बैंक खाता विवरन और पेंशन योगिस सेवा के परमान बंतर EPFO Office form और दस्तावेजों को EPFO, के नज़िदी की काडियाले में जमा करना होता है pension की राशी का भुकतान, pension की राशी का भुकतान सीधे सदसी के बैंक खाते में किया जाना है इसके लिए सदसी को अपना बैंक खाता विवरन सही सही परदान करना होता है pension की राशी हर महीने की शुरुआत में बैंक खाते में जमा होती है निश्टकर्श, EPFO pension योजना नौकरी पेशा लोगों के लिए एक महत्यो पून विद्धिया सुरक्षा का साधन है यह योजनान के वल रडायर्मेंड के बाद विद्धिया सहायता प्रदान करती बलकि विधवा और अनात pension के माथ्यम से परिवार को भी सुरक्षा प्रदान करती है pension की गर्ना सदसी की pension योगी सेवा और औसत वेतन के आधार पर की जाती है अरली पेंशन और देरी से पेंशन के विकल्पों के माध्यम से सदस्य अपनी आफशक्ता के अनुसार पेंशन प्राप्त कर सकते हैं EPFO पेंशन योजना के नियमों को समझ कर और सही तरीके से पालन करके सदस्य अपनी पेंशन राशी का सही सही लाब उठा सकते हैं